तो इस जाति के जो छुपे हुए गुलाम नेता हो चुके हैं, उनको ये पूछना चाहिए अपनी पार्टी से और सवाल करना चाहिए कि शिवाजी वास्तव में तुम्हारी नज़र में हिंदू हृदय सम्राट थे या सावरकर की तरह माफ़ी वीर थे। और एक बात और यहाँ पर पूछना चाहता हूँ मैं सुधांशु त्रिवेदी से, एक पत्रकार होने के नाते, कि कहाँ पर उल्लेख है, किस पुस्तक में उल्लेख है, किस इतिहासकार ने इस बात का जिक्र किया। ऐसे समय में जब मैं खुद महाराष्ट्र में खड़ा हुआ हूँ, यहाँ तमाम लोगों से मेरी बात हुई, तो ये निश्चित तौर पर पूरे देशवासियों को पूछना चाहिए कि शिवाजी के बारे में इस तरह का तथ्य कहते हुए कहाँ उल्लेख मिलता है। अब शंबुक वध का जब उन्होंने उल्लेख किया तो शंबुक वध उन्होंने तो नहीं लिखा है, आपके रामायण के अंदर उसका उल्लेख है, तो उन्होंने वही बता दिया कि भाई शंभुक उल्टा होकर के तपस्या कर रहा था, तो इसीलिए उसका गला काट दिया गया कि राज्य में शांति हो। तो जो बात लिखी है, या तो आप कहिए कि हम इस पुस्तक को बैन करते हैं, आप उसको धार्मिक पुस्तक बनाए हुए हैं, आप कहते हैं कि हमारा धर्म ग्रंथ है, तो उसमें क्या लिखा है ये लोगों को बताना पड़ेगा ना। कब तक ये मूर्खता होती रहेगी कि हमारा वाला भगवान केवल एक भाषा समझता है, संस्कृत, उसी में बात करता है। तो जो आपने छुपाने की कोशिश की उसको जो लोग उजागर करते हैं तो आपको तकलीफ होने लगती है। सुधांशु त्रिवेदी ने एक नया तथ्य निकाला, क्योंकि इनका वो सावरकर जिसके आगे इन्होंने कहा कि भाई कोई कोई उस तरह की बात तो है नहीं, तो आगे नाम के आगे ही वीरता जोड़ दी। तो ये तो ऐतिहासिक तथ्य है, ये तो सब जानते हैं कि सावरकर ने कई बार अंग्रेजों से माफ़ी मांगी। इस पहलू पर जब राहुल गांधी बोलते हैं तो आप शिवाजी पर सवाल उठाते हैं, और कौन से वाले शिवाजी पर? उस वाले शिवाजी पर जिस पर जिस पर आपके पार्टी के सबसे बड़े ब्रांड एम्बेसडर, सबसे बड़े स्टार प्रचारक modi जी कह, कहते हैं जब भी महाराष्ट्र आते हैं कि मैं शिवाजी का अनुयायी हूँ, शिवाजी हिंदू हृदय सम्राट थे, हिंदुत्व को बचाने के लिए उन्होंने ये रखा। जब अम्बेडकरवादी लोग कहते हैं या बुद्धिस्ट लोग कहते हैं कि कि शिवाजी बहुजन प्रतिपालक राजा थे, हिंदू हृदय सम्राट नहीं थे। विकास दिव्यकीर्ति एक आईएएस यानी कि इंडियन एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस में जाने वाले लोगों को पढ़ाते हैं, अच्छे अध्यापक हैं। मैं उनकी विचारधारा पे नहीं जाना चाह रहा, मैं सिर्फ ये कह रहा हूं कि वो जो बता रहे हैं वो सारे रेफरेंसेस आपके धर्म ग्रंथों में छुपे हुए हैं, अपनी तरफ से कुछ नहीं बता रहे हैं। अगर इतना ही कष्ट है, इतनी ही भावनाएं आहत होती हैं आपकी, तो उठा करके ऐसे धर्म ग्रंथों को जिसमें ऊंच नीच का भेद बताया गया है, जिसमें असमानता बताई गई है, उनको आग लगा दीजिए, कोई उस तरह के रेफरेंस नहीं देगा।
लेकिन सर जो जितने भी ग्रंथों में उन्होंने जिक्र किया है, जो बताए हैं पब्लिक के सामने, वो सारे ग्रंथ तो पहले मनुवादियों के द्वारा लिखे गए हैं, चाहे गीता प्रेस हो चाहे और प्रेस हो।
यही मैं कहने की कोशिश कर रहा हूं। सबसे बड़ी बात देखिए कि विकास दिव्यकीर्ति आज जो बात कह रहे हैं वो बात आप अपने घरों में रखे हुए हैं। इसका मतलब कि आपने कभी पढ़ा और समझा ही नहीं। विकास दिव्यकीर्ति जो कह रहे हैं वो अनोखी बात नहीं है। वही गीता प्रेस से लिखी हुई रामायण हर घर में मौजूद है, वही गीता प्रेस की रामचरितमानस हर घर में मौजूद है। लेकिन अगर आप पहले पढ़ लेते, समझ लेते कि शंबुक चूंकि शूद्र था, स्पष्ट उल्लेख है उसमें कि शंबुक शूद्र था, तो किसी ने जाकर के कहा उनके प्रभु श्री राम को कि अगर कोई शूद्र आपके राज्य में तपस्या करेगा तो राज्य का अनिष्ट हो जाएगा, तो उस अनिष्ट से बचाने के लिए गर्दन काट दी। ये तो उल्लेख मिलता है रामायण में, मैं थोड़ी कह रहा हूं, विकास दिव्यकीर्ति थोड़ी कह रहे हैं।
इनको सबसे ज़्यादा तकलीफ़ किन लोगों से है? बोलने से ज़्यादा लिखने वालों से है। और उनसे तकलीफ़ है जो वास्तव में पुरानी चीज़ें, यानी कि जो सही ऐतिहासिक तथ्य हैं उनको निकाल करके लाने की कोशिश करते हैं तो उनसे तकलीफ़ हो जाती है। विकास दिव्य कीर्ति पहली बार ऐसा नहीं है। विकास दिव्य कीर्ति अपने क्लासेस में गलत चीज़ नहीं बता रहे हैं, वो बता रहे हैं जो वास्तविक में ऐसा ऐतिहासिक तथ्य है। शिवाजी पहले राजा थे, जीजाबाई उनकी माता जो जीजाबाई थी, उन्होंने सबसे पहले अपनी सेना में महार सैनिकों को भर्ती किया था। उनकी सेना में जिस भी जाति के लोग शामिल होते थे उनको मावला कहा जाता था। यानी कि वो शिवाजी जिसने जाति के बंधनों को तोड़ते हुए हर जाति के लोगों को सैनिक बनाया, वो शिवाजी जिसने मनुस्मृति के नियमों को तोड़ते हुए आनंद भास्कर कुलकर्णी नाम के ब्राह्मण का अपने अदालत में गला काट दिया था, जिसमें जिस समय कहा जाता था कि ब्रह्म हत्या पाप है, वो शिवाजी जिसने मनुस्मृति के नियमों को तार तार करते हुए अपने बेटे संभाजी को वेदों का अध्ययन कराया, उस शिवाजी को पहले तो तुम छीनने की कोशिश करते हो उसकी विरासत, जब विरासत नहीं छीन पाते हो तो देखना चाहिए यहाँ पर लोगों को, खास तौर से उन लोगों को जो शिवाजी को एक जाति का बताते हैं उत्तर भारत में, उस जाति के तथाकथित नेताओं को जो अपने आप की ठेकेदारी लेते हैं उस जाति की, उनको आज ये पूछना चाहिए कि भारतीय जनता पार्टी का वो सामान्य कार्यकर्ता नहीं है, राज्यसभा सांसद है, राजनाथ सिंह जी का बेहद करीबी नेता माना जाता है सुधांशु त्रिवेदी, प्रवक्ता है, यानी कि पूरी भारतीय जनता पार्टी शिवाजी के बारे में इस तरह की बात कर रही है। तो इस जाति के जो छुपे हुए गुलाम नेता हो चुके हैं उनको ये पूछना चाहिए अपनी पार्टी से और सवाल करना चाहिए कि शिवाजी वास्तव में तुम्हारी नज़र में हिंदू हृदय सम्राट थे या सावरकर की तरह माफ़ी वीर थे। और एक बात और यहाँ पर पूछना चाहता हूँ मैं सुधांशु त्रिवेदी से, एक पत्रकार होने के नाते, कि कहाँ पर उल्लेख है, किस पुस्तक में उल्लेख है, किस इतिहासकार ने इस बात का जिक्र किया। ऐसे समय में जब मैं खुद महाराष्ट्र में खड़ा हुआ हूँ, यहाँ तमाम लोगों से मेरी बात हुई, तो ये निश्चित तौर पर पूरे देशवासियों को पूछना चाहिए कि शिवाजी के बारे में इस तरह का तथ्य कहते हुए कहाँ उल्लेख मिलता है। आप बिना रेफरेंस के जब आप देख लेते हो कि पहले व्यक्ति को अपने पाले में लाने की कोशिश की, जब आपने देखा कि शिवाजी के का जो जुड़ाव ज्योतिबा फूले से था, ज्योतिबा फूले ने उनका पैगोडा खोजा, जब आपको लगा कि संपूर्ण बहुजन आंदोलन शिवाजी को बहुजन प्रतिपालक राजा के तौर पर देख रहे हैं, उनकी माताजी जीजाबाई और उनके पिता जो भोसले थे उनके अंतर्जातीय विवाह की बात होने लगी, तो आपको लगा एक बहुजन यूनिटी बन रही है। तो जिस शिवाजी को आप छीनने की कोशिश कर रहे थे आप उसी के ऊपर अब लांछन और दाग लगाने लगे। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा इसलिए हुआ, या पहले आपने जो विकास दिव्यकीर्ति की बात की, ऐसा इसलिए हुआ क्योंकि हम लोगों ने लिखा पढ़ा नहीं, पढ़ तो लिया लेकिन लिखा नहीं। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो लिखे पढ़े नहीं हैं और उनमें से भी वो लोग हैं जो पढ़ तो गए लेकिन लिखा नहीं। जब आप अपना इतिहास नहीं लिखेंगे तो दूसरे का जो मन होगा वो लिखेगा। शिवाजी में ही एक बात जोड़ देना चाहता हूँ, दादाजी कोंडदेव, पूरे तथ्यों के साथ कह रहा हूँ, जिस नागपुर में हम खड़े हैं यहीं पर एक इतिहासकार हैं मामजी देशमुख, उन्होंने एक पुस्तक लिखी मध्ययुगीन भारत का इतिहास, लेकिन देश में भाषा की इतनी प्रॉब्लम है कि उन्होंने मराठी में लिखी तो हिंदी भाषी लोग उसको नहीं पढ़ पाए, अंग्रेजीदार लोग नहीं पढ़ पाए। उसमें उन्होंने स्पष्ट तौर पर उल्लेख किया है कि दादाजी कोंडदेव या समर्थ गुरु रामदास जैसा कोई व्यक्ति शिवाजी के साथ नहीं था। ये विरासत को छीनने की कोशिश होती है। जैसे उन्होंने कहा कि चंद्रगुप्त मौर्य महान कैसे हुए? क्योंकि चंद्रगुप्त मौर्य के साथ उन्होंने जोड़ दिया कि चाणक्य उनके साथ थे, जबकि कहीं उल्लेख नहीं मिलता। किसी भी विदेशी लेखक ने या उस समय के जितने भी यहाँ आए थे विदेशी लोग इधर अध्ययन करने, उनमें कहीं उल्लेख नहीं मिलता है कि चाणक्य का नाम जुड़ा हो चंद्रगुप्त के साथ। वैसे ही कबीर कबीर महान कैसे हुए? जिन लोगों को ये नहीं पता कि कबीर का जन्म कब हुआ था, वो कभी उसकी सन नहीं खोज पाए। उन्होंने खोज लिया कि विधवा ब्राह्मणी के गर्भ से हुआ था। कौन सा डीएनए टेस्ट कराया तुमने? तो जहाँ ये समझ लेते हैं कि ये बहुजन कॉन्सेप्ट के व्यक्ति को हम खत्म नहीं कर सकते, तो पहले तो अपनी बात थोपने की कोशिश करते हैं। जब उसके एक स्टेप बढ़ते हुए समझ में आता है खत्म नहीं कर सकते, तो फिर तथागत बुद्ध को विष्णु का अवतार घोषित कर देते हैं। और जब अवतार घोषित करने से भी नहीं होता है तो फिर लांछन लगाने लगते हैं। तो शिवाजी के ऊपर जो ये बात हो रही है, लांछन लगाने की प्रक्रिया है। कथा में वो वो पार्ट बताते हैं जिसमें उनकी जातिगत श्रेष्ठता खत्म ना हो। मैं चुनौती दे रहा हूं और दावे के साथ कह रहा हूं कि ज़्यादातर कथावाचकों का, मैं तमाम इन मध्य प्रदेश में जितने कथावाचक हैं, पूरे देश में जितने कथावाचक हैं, मैं ज़्यादातर का अध्ययन करता हूं। घुमा फिरा करके उनका असली मकसद उन कथा मंचों से अपने जाति वर्चस्व को बनाए रखना होता है। कथा में वो उतना पार्ट बताते हैं जितने पार्ट से उनका धंधा चल जाए, उतना पार्ट बताते हैं जितने पार्ट से लोग अंधविश्वास, पाखंड, इन सब में पड़े रहें। इसलिए क्योंकि लोग जागरूक हो जाएंगे, सवाल करने लग जाएंगे, तो वो ये समझ जाएंगे ना कि शंभुक की कहानी क्या थी और सबरी की कहानी क्या थी, उनको सब पता लगने लग जाएगा। तो उतना पार्ट बताते हैं जिसमें उनका धंधा मंदा ना पड़े। ये तो इनसे पूछना चाहिए ठेकेदारों से, भाई हम तो ना रामायण मानते हैं ना रामचरित मान, मान, मानते हैं, हम तो संवैधानिक लोग हैं, संविधान से देश चल रहा है, उसी की आर्टिकल से चल रहा है, तो हम तो संविधान को मानने वाले लोग हैं। जो लोग इन धार्मिक पुस्तकों को मानने वाले लोग हैं उनसे पूछा जाए कि भाई कौन सी वाली कहानी असली है।
हम्म।
कंबोडिया में अलग कहानी है, देश में, अपने देश में बात कर रहा हूँ, विदेश की छोड़ दीजिए, srilanka की जो कहानी है वो छोड़ दीजिए, देश में दक्षिण भारत की अलग रामायण है, उत्तर भारत की अलग रामायण है, अपने देश में कम से कम दस तरह की रामायण है, तो कौन सी वाली कहानी असली है?
हाँ। अच्छा।
इसीलिए इसी बीच में आपने खुद ही बात कह दी कि पेरियार रामास्वामी नायकन ने लिखा सच्ची रामायण, और फिर पेरियार रामास्वामी, पेरियार ललई यादव ने लिख दिया रामायण, सच्ची रामायण की कुंजी। मतलब उसमें रेफरेंसेस भी बता दिए उन्होंने कि कहाँ कहाँ तुमने उल्लेख गलत गलत किए हैं, और उन उल्लेखों पर उन्होंने सच्ची रामायण लिख दी। तो भाई इन पाखंडियों से पूछना चाहिए कि मैं अगर धर्मभीरु व्यक्ति हूँ तो मैं पूछना चाहता हूँ कि भाई कौन सी रामायण पढ़ें जिसमें सच्चाई का वर्णन हो, इसलिए क्योंकि आपने तो बीसों तरह की रामायण हमें बता दी, तो फिर हम किसको असली माने, किसको माने कि वास्तविक धर्म ग्रंथ है? ये तो इन्हीं से सवाल होना चाहिए।
हम्म। लेकिन जो तुलसीदास जी की रामायण है उसमें तो कहा गया कि ढोल गवार शूद्र पशु नारी ये सब ताड़न के अधिकारी, वहाँ तो महिलाओं को नीचा दिखाने की बात की गई जो रामायण है उनकी तुलसीदास जी की।
हाँ, ये बात फैक्ट है। तुलसीदास की रामचरितमानस में जो लिखा है और वो लोगों को, लोग उसको घर में रखे हुए हैं, पूछते हैं, जब वो कहते हैं तो कहते हैं कि इसका दूसरे तरीके से अर्थ बताया गया है। अब ढोल गवार शूद्र पशु नारी, इनके अर्थ किसी भी भाषा में कोई दूसरे अर्थ तो है नहीं।
और सकल ताड़न के अधिकारी, ताड़न का भी कोई दूसरा अर्थ समझ में नहीं आता है। तो भाई मैं पूछना चाहता हूँ विद्वान लोगों से कि कौन सा वो दूसरा अर्थ है जो लोगों को नहीं बताया जा रहा है। और जब आप इनके असली ग्रंथ मनुस्मृति को समझते हैं जिसका विधान ये देश में चलाना चाहते हैं, जब हिंदू राष्ट्र बनाने की परिकल्प परिकल्पना की बात आती है तो वहाँ भी मनुस्मृति के शासन की बात आती है। तो मनुस्मृति के शासन में जिस तरह की बातें लिखी हुई हैं उसमें स्पष्ट तौर पर झलकता है कि ये ढोल गवार शूद्र पशु और नारी को एक जैसा रखते थे। उस समय मत देखिए, अभी उत्तर प्रदेश में जो शासन चल रहा है उस शासन में ही आप देख लीजिए कि महिला का कोई स्थान नहीं है, महिला चीफ सेक्रेटरी नहीं हो सकती, महिला डीजीपी नहीं हो सकती, तो वो उसको फॉलो कर रहे हैं। और जैसे उस समय जो वर्ण व्यवस्था का क्रम था वो आप उत्तर प्रदेश की राजनीति में वर्ण व्यवस्था का क्रम देखेंगे, राजपूत उस समय राजा होता था तो आज उत्तर प्रदेश में भी राजपूत सीएम है। उस समय उनका जो सेनापति होता था वो भी उन्हीं की बिरादरी का होता था, ठाकुर जाति का, तो उन्होंने भी फिक्स कर रखा है कि डीजीपी हम अपनी जाति का बनाएंगे। उस समय देखते थे आपके उनका वजीर यानी कि मंत्री ब्राह्मण होता था तो उन्होंने फिक्स कर रखा है कि चीफ सेक्रेटरी ब्राह्मण ही होगा। उस समय कोषाध्यक्ष बनिया वर्ग से यानी कि कायस्थ, बनिया वर्ग से या कायस्थ होता था तो उन्होंने राजस्व परिषद का चेयरमैन फिक्स कर रखा है कि कायस्थ या बनिया ही होगा।
मतलब मनुस्मृति चल रही है बाकायदा।
अरे वर्ण, आप, मैं कोई भी बात बिना प्रूफ के नहीं बोलता। आप उत्तर प्रदेश के जब से ये सरकार आई है आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए कि जितने चीफ सेक्रेटरी बने उत्तर प्रदेश में योगी आदित्यनाथ सरकार आने के बाद जितने भी चीफ सेक्रेटरी बने सारे ब्राह्मण, जितने भी डीजीपी बने उनमें एक बार बीच में सिंघल साहब हो गए थे बेचारे धोखे से, एक बार हितेश चंद्र अवस्थी हो गए थे, बाकी समय में पूरी कोशिश चल रही है कि हमारी जाति का ही डीजीपी रहे। राजस्व परिषद के चेयरमैन में आप उठा के देख लीजिए जब से बीजेपी सरकार है या तो कायस्थ है या फिर बनिया है और राजा तो, मैं ये कह नहीं रहा हूँ, ये दिख रहा है, ये आंकड़े कह रहे हैं। मैं आंकड़ों पे बात करता हूँ, मैं परिस्थितियों पे बात नहीं करता कि ऐसा हो जाएगा, मिट जाएगा, सब हो जाएगा। जो है एक्चुअल है, पाँच साल पिछला और अब जो शासन चल रहा है उस शासन में आप उठा के देख लीजिए लिस्ट। अगर मेरी बात गलत हो मैं माफ़ी मांगने को तैयार हूँ।
दिव्य कीर्ति जी ने फिर एक नई बहस छेड़ दिया कि असली भगवान डॉक्टर बी आर ambedkar है महिलाओं के लिए। वो क्या जो समस्या मोल लेते जा रहे हैं, बार बार नई नई चीज़ें लेकर के आ रहे हैं, जबकि रामचरितमानस में तो जो महिलाओं को ताड़न का अधिकारी बताया गया है।
व्यक्तिगत तौर पर मैं भले ही भगवान, भगवान जो शब्द है, भगवान और ईश्वर अलग अलग है, लॉर्ड और गॉड, लेकिन फिर भी मैं भगवान जैसे शब्द में यकीन नहीं रखता क्योंकि वो उसी तरफ से जोड़ा जाता है।